मूवी की स्टार्ट में हम एक चोटी बच्ची को उसकी मदर के साथ वर्थ अकैडमी की वेटिंग एरिया में बैटा हुआ देखते हैं। मूवी में उस बच्ची का नाम लिटल गर्ल है। वहां उसकी मदर उसे समझा रही होती है कि जजिस तुम से बस एक ही सवाल पूचें थी। जजिस उसकी फाइल देख रही होते हैं। और वो उससे सिर्फ एक ही सवाल करते हैं कि वह बड़े होकर क्या बनना चाहती है। और वो उस क्वेस्टन का वही आंसर कर दीती है जो उसकी मदर ने उसी बताया था। इट्स मीन क्वेस्टन ही चेंज हो जाता है। और ज तारा सामान लेकर वहां पर शीफ्ट हो जाते हैं वह अपने साथ वाला घर दिखते हैं जो कि काफी अजीब था और उस घर से बड़्स ओड़कर उनके घर पर बैट रहे थे मदर उन पर पानी पहंकती है और वह सारे ओड़ जाते हैं लिटल गर्ल अपनी मदर से पुछ दिय कि क्या मैं वर्थ अकैडमी जाने की काबिल नहीं हूँ जिस पर उसकी मदर कहती हैं कि अगर नहीं भी हो तो समर एंड होने तक हो जाओगी तब ही वहां पर एक वैन आती हैं तब मदर लिटल गर्ल को उसका लाइफ प्लैन दिखाती हैं मदर एक डोर उपन करती हैं जहां पर काफे चीज़ें बने हुई थी काफे कुछ मैंशन था मदर उसे बताती हैं कि तुमारी लाइफ का हर एक मिनट इन्हीं चार्ट के कॉडिंग गुजरेगा वो इसके इलावा और कुछ नहीं कर सकती मदर उसे बताती हैं कि तुमारा स्कूल स्टार्ट होने में 53 डेज है और इन डेज में वो एटमिशन की तैयारी करेगी और सिर्फ चार्ट के कॉडिंग हर गंटा हर मिनट गुजरेगी तब ही मदर को कहीं पर जाना पड़ता है और वो वहां से चले जाती है अब लिटल गरल घर में अकेली थी वो घर के अंदर जाती है लेकिन तब ही उसे से आ रही है तब पता चलता है कि उस मेल घर की वाल के पीछी से आ रही है और तब ही वहां पर ब्लास्ट हो जाता है और प्लेन के विंग के पीसिस दिवार से टक्रा कर उसके घर में चले जाते हैं जिससे उसका लाइफ प्लैन भी हराप हो जाता है अब लिटल गरल अंदर जाने की कोशिश करती है लेकिन वोड और लॉप था लेकिन तभी वहां एक बुड़ा आदमी आता है यानी और उसी रास्ते यानी दिवार से गुजर कर घर के अंदर चला जाता है वो प्लेंग की विंग्स लेकर वहां से चला जाता है और तूटे हुई जगा पर वो प्लां करने पर वो सोरी बोलता है अब यहां पर वो पुलिस ऑफिसर ओल्ड मैन को रेस्ट नहीं करता ओल्ड मैन लिटल गर्ल को बहुत सारे कॉइंस यानी सीखी देता है ताकि वो अपने घर को रिपियर कर वा ले यानी उस वाल को टीक कर वा ले जो तूट गई थी इसके बाद रात हो जाती है और लिटल गर्ल की मदर घर आती है तब लिटल गर्ल उन्हें सारी बात बताती है तब उसकी मदर कहती है कि हम इंशॉरंस कंपनी में कॉल करने चाहिए और उस ओल्ड मैन के खिलाफ केस करना चाहिए लेकिन लिटल गर्ल कहती है कि मैं ये सब कुछ कर चुक एक पेपर से बना प्लेन नजर आता है जो कि उसकी बुक पर गिर जाता है लिटल गर्ल एक प्लेन को खोलती है और उस पर एक स्टोरी लिखी हुई थी और वो स्टोरी थी उसी ओल्ड मैन की इसके बाद वो स्टोरी को पढ़ने लगती है स्टोरी में लिखा हुआ था कि एक तफ़ा एक जगा पर एक चोटा सा प्रिंस रहता था जिसका नाम था लिटल प्रिंस वो काफी अकेला था और तब ही लिटल गर्ल को वहाँ पर एक आवाज सुनाई देती है और जब वो उपर देखती है तो वो ही ओल्ड मैन एक दूर भी लगा कर बैठा हुआ था वो लिटल गर्ल को कहता है कि तुम मेरी दोस्त बन सकती हो तब लिटल गर्ल ये देखकर विंडो बन कर लेती है और वो उस पेज को डस्ट पिन में फैंग देती है इसके बाद सुबा हो जाती है लिटल गर्ल और उसकी मदर फ्रेश होते हैं इसके बाद उसकी मदर आफिस के लिए निकल जाती है और लिटल गर्ल अपने टाइम टेबल के अकॉर्डिंग वर्काउट कर रही थी और ब्रिकफास्ट करती है इसके बाद वो पढ़ना शुरू कर देती है और लॉंच टाइम पर वो स्टड़ी करना छोड़ देती है फिर वो ओल्ड मैन के दिये हुए सिके काउंट करने लगती है और उसे उसमें से कुछ चीजें मिलती है जैसे के पिंस और क्रिस्टल बॉल इसके इलावा चोटा सा प्लेन और चोटी सी बॉय डॉल और वो बॉय डॉल एक प्रिंस था तब लिटल गर्ल को वो पेपर वाली स्टोरी याद आने लगती है जो उसने डस्ट बिन में फैंक दी थी तब वो उसे उठाती है और पढ़ने लगती है उसके आगे उस ओल्ड मैने अपनी कहाने लिखी होती है कि मैं भी बहुत अकेला था और मेरे पास भी बात करने के लिए कोई नहीं था और इसलिए मैं प्लेन चलाने लग गया और मैं पूरी दुनिया गूमा लेकिन पिर एक डैजर्ट में मेरा प्लेन खराब हो गया और वही पर गिर गया इसके बाद वो वही पर ही बैठा रहा उसके इलावा वहाँ पर कोई भी नहीं था यानि बिलकुल अकीला था वो वहाँ पर लेकिन तबी अच्छानक से वहाँ पर एक बच्चा आता है इन होल बनाकर दे देता है जो कि उस बच्चे को बहुत पसंद आती है और वो ओल्ड मैन कहता है के देखो वो सो रहे है इसके बाद वो स्टोरी वाला पेच खतम हो जाता है अब यहाँ पर वो लिटल गर्ल काफी क्यूरियस होती है कि आगी क्या हुआ होगा इसके बाद वो बाहर आती है और काफी सोचने के बाद ओल्ड मैन के घर चली जाती है ओल्ड मैन के गार्डन में वो काफी चीजें देखती है जिनमें प्लेंज थे, साइकल्स थी और साइकल्स के टायर्स थे उस टाइम ओल्ड मैन अपना एक प्लेंटी कर रहा होता है तब लिटल गर्ल उसके पास जाकर उसे बुलाती है तब अचानक से उसकी आवाज सुनकर ओल्ड मैन घबरा जाता है इसी वज़े से बाई मिस्टेक एक पेराशुट आपन हो जाता है तब लिटल गर्ल उसे देखकर बहुत खुश होती है फिर वो पेराशुट लिटल गर्ल और उस ओल्ड मैन पर गिर जाता है इसलिए वो दोनों हसने लगते है फिर लिटल गर्ल ओल्ड मैन से उस स्टोरी के बारे में पूछती है कि वो बच्चा उस डेजर्ट में क्या कर रहा था और उसके पेरन्स कहां पर थे और वो आया कहां से था फिर वो ओल्ड मैन की घर काफे डिफरेंट चीजें देखती है जो लिटल गर्ल को काफे ड्रेक्ट करती है उसे काफे पसंद आती है इसकी बात ओल्ड मैन उसे उपर ले जाता है और प्रिंस के बारे में बताने लगता है कि वो एक स्टार पर रहता था और उसका काम था कि वो बुरे और नुकसान देने वोले ट्रेस को काट दे और जमेन से कभी भी ना निकलने दे और साथ साथ अच्छे ट्रेस की हिफाज़त करे वहाँ पर एक रोस फ्लावर भी ग्रो कर रहा था जो कि उस लिटल प्रिंस को बहुत पसंद था वो दोनों यानि फ्लावर और लिटल प्रिंस अपना सारा टाइम एक साथ ही कुजारती थे फिर एक दिन वो प्रिंस रोस को अकेला छोड़ कर उड़ गया तब लिटल गर्ल उससे पुछती है कि उसने ऐसा क्यों किया तब ओल्ड मैन कहता है कि ये सब कुछ वो रोस के लिए ही तो कर रहा था और तब लिटल गर्ल का वाच अलाम बचने लगता है इसलिए वो घर भागती है जहां पर उसकी मदर आ चुकी थी मदर पुछती है कि तुमने स्टड़ी की थी जिस पर लिटल गर्ल उन्हें बताती है कि मैने न्यू फ्रेंड बनाया है और जब मदर लाइफ प्लैन चेक करती है तो फ्रेंड की लिए जिरफ आदा गर्टा था लिटल गर्ल रात को जब सोनी लगती है तो वो स्टोरी के सारे पेडिस को ठीक तरा से रखती है और उसे पढ़ने लगती है वो पढ़ती है कि लिटल प्रिंस डिफरन स्टार्स पर जाता है और पहले वो जिस स्टार पर जाता है वहाँ पर एक किंग था लिटल प्रिंस उसे संसेट करने के लिए कहता है जिससे वो किंग मान जाता है इसके बाद दूसरे स्टार पर जाकर वो एक आदमी से मिलता है जोके बिल्कुल अकेला उस स्टार पर रहता था आगे जाकर वो एक और आदमी से मिलता है जोके स्टार्स बेचा करता था तब लिटल प्रिंस उससे स्टार्स खरीदता है फिर लिटल गर्ल को दिखाया जाता है जो स्टोरी पढ़ते पढ़ते सो गई थी फिर नेक्स टे वो फिर से ओल्ड मैन के पास जाती है जहां पर ओल्ड मैन उसे काइट उडाना सिखा रहा था इसके बाद फिर से हम उस लिटल प्रिंस की स्टोरी की तरफ आते हैं जिसमें प्रिंस वापिस से अर्थ पर आ गया था जहां वो एक स्नेक से मिलता है स्नेक उसे अपनी पावर की बारे में बताता है ओधर लिटल गर्ल ट्री क्लाइबिंग सीख रही थी लेकिन तबी अचानक सी वो गिर जाती है और उसे चोट लग जाती है तब ओल्ड में उसे मेडिसन लगाता है लिटल प्रिंस को दिखाया जाता है जो कि एक फॉक्स को अपना फ्रेंड बना लेता है लिटल गर्ल ओल्ड में के साथ बहुत खुश रहती है वो सारा दिन खेलती हैं एंजॉई करती हैं वो पेंटिंग भी करते हैं जो कि अंधिरे में शाइन करती हैं और वो प्लेंस में पिच्चर्स भी बनाते हैं रात को जब लिटल गर्ल सोती है तो इसका पूरा रूम शाइनिंग स्टार से भर जाता है उदर वो लिटल प्रिंस और फॉक्स बेस्ट फ्रेंड्स बन जाते हैं लिटल गर्ल अपनी मदर को ऐसे शो करवाती है जैसे वो सारे काम टाइम टेबल के मताबे की कर रही है लिकिन जैसे उसकी मदर जाती थी वो तो ओर्ड मैन के पास चली जाती थी इसके बार लिटल प्रिंस को दिखाया जाता है जहां पर वो बहुत सारे रोज देखता है और अपसेट हो जाता है क्योंकि उसे लगता था कि उसकी रोज सबसे अलग है और पूरे युनिवर्स में बिलकुल अकेली थी तब फॉक्स उसे समझाती है कि तुम्हारी रोज वाके ही सबसे अलग है और स्पेशल है क्योंकि वो तुम्हारी रोज जो है ओल्ड मैन कहता है कि हर किसी को एक ना एक दिन जाना ही होता है तब लिटल गर्ल उसे पूछती है कि क्या आप जा रहे हैं जिस पर ओल्ड मैन कहता है कि हाँ मैं लिटल प्रिंस के पास जा रहा हूं फिर ओल्ड मैन लिटल गर्ल को कहीं पर गुमाने लेकर जा रहा था ओल्ड में गाड़ी चला रहा होता है लेकिन वो आगे आने वाली गाड़ी का धिहान नहीं रख पाता इसलिए पुलिस उसे रोक लेती है तब लिटल गर्ल पुलिस आफिसर को कहती है कि आज मेरा बेर्डे है इसके बाद वो पुलिस आफिसर मदर को वहाँ पर बुलाता है इसके बाद मदर और लिटल गर्ल गर्ल गहरा जाती है यहाँ पर मदर लिटल गर्ल को बहुत डांटती है वो उसे कहती है कि मैं तुम्हारी लाइफ सेट करना चाहती हूँ तिब लिटल गर्ल कहती है कि आप सिर्फ अपना पॉइंट ओ वियो देख रही है और मैं स्टडी करती तो हूँ हर टाइम अपना काम करती रहती हूँ और देखना एक दिन मैं भी गाइब हो जाओंगी तिब उसकी मदर उसकी सारी चीज़ें फैंक दीती है और स्ट्रिकली उससे टाइम टेबल फॉलो करवाती है यहाँ पर लिटल गर्ल ओल्ड मैं को बहुत याद कह रही थी उदर लिटल प्रिंस ओल्ड मैं के साथ कहीं पर जा रहा होता है लेकिन रास्ते में ही उन्ही रात हो जाती है ओल्ड मेन लिटल प्रिंस को अपनी गूद में उठा कर ले जा रहा होता है लिटल गरल अपना समान पैक करके ओल्ड मेन के पास चले जाती है और उसके प्लेन में बैट कर उसे उड़ाने का कहती है लेकिन वो ओल्ड मेन इस बात के लिए नहीं मानता और कहता है कि लिटल प्रिंस आगे अकेला ही गया था और फिर लिटल प्रिंस एक दिन मुझसी मिलने आया और उसे स्नेक नी काट लिया और वो कहीं पर गाइब हो गया तब लिटल गरल उसे पुछती है कि कि आपको कंफार्म है कि वो अपने रोज के पास चला गया होगा और उसे सब कुछ याद है यानि वो कुछ बूला नहीं है और वो अपने साइस से बड़ा भी नहीं हुआ जिस पर ओल्ड मैन कहता है कि हाँ मुझे ऐसा ही लगता है तब यस उनकर लिटल गरल को उस पर घुसा आजाता है और वो उसकी चीज़े उसकी मुँपर फैंक कर वहां से चले जाती है इसके बाद वो अपने घर जाती है और सारे स्टार्स को क्लीन कर देती है और जब वो अपनी मदर के साथ होती है तो तब ही वो ओल्ड मैन को एक एमूलेंस में देखती है तो वो हॉस्पिटल जाने के लिए उसके पीछे पीछे भागती है लेकिन कोई भी उसे ओल्ड मैन से नहीं मिलने देता इसके बाद वो घर आकर देखती है कि अभी भी उसके पास लिटल प्रिंस और वो रोज है इसके बाद वो विंडो के रास्ते बाहर आती है और प्लेन को स्टार्ट करने लगती है फिर प्लेन स्टार्ट हो भी जाता है और काफी मुश्किल से वो उसे संभालती है और हावा में उड़ने लगती है वहाँ वो एक सीटी देखती है जहाँ पर कोई भी छोटा बच्चा नहीं था क्यूंकि वहाँ पर बच्चे अलाउट थे ही नहीं वो वहाँ जाती है और रोल्स तोडने पर उसे पुलिस अरेस्ट कर लेती है और इस पुलिस को वहाँ पर लिटल प्रिंस नहीं बेजा था इसके बाद लिटल गर्ल वहाँ से भाग जाती है और एक लिफ्ट में आकर चूप जाती है वहीं लिफ्ट में उसे केंग मिलता है जो उस टाइम केंग नहीं था बलकि लिफ्ट का काम कर रहा था तब ये देखकर लिटल गर्ल को काफी अजीब लगता है इसके बाद वो बिल्डिंग के टॉप फ्लोर पर जाती है जहाँ पर उसे प्रिंस मिलता है जो के अपनी साइस से काफी बड़ा हो गया था और उस टाइम प्रिंस क्लेनिंग कर रहा था लिटल गर्ल समझा दिया कि वो सब कुछ बोल गया है अब लिटल गर्ल उसे सब कुछ याद करवाने की कोशिश करती है लेकिन उसे कुछ भी याद नहीं आता लेकिन अचानक से प्रिंस की नजर लिटल गर्ल पर पढ़ती है और वो उसे देखकर कहता है कि तुम तो साइज में बहुत चोटी सी हो और यहाँ पर चोटे बच्चे अलाउट नहीं है। तब लिटल गर्ल उसे बताती है कि मैं ऐसे इसली हूँ क्योंकि मैं चोटी बच्ची हूँ। इसकी बाद प्रिंस उसे एक जगा पर लेकर जाता है जहां पर उसे पकड़ लिया जाता है और उसकी हर चीज को लेकर डस्ट बिन में फैंक देते हैं फिर लिटल गर्ल को बड़ा करने वली मशीन में डालने लगते हैं जैसे कि प्रिंस को किया था और जब लिटल गर्ल बड़ी होगी तो वो सब कुछ भूल जाएगी और तब Verga कि प्लेञें से स्टार पर वापिस जा सकते हैं इसके बाद वह राकर अपने प्लेन को क्रेश तेंडी से बचा लेते हैं और तब को ही इनसान आजाता है और भूर तो इस बाइना सिर्ण को बड़ से और उसे पकड़ लेते हैं अब प्रिंस तो उस प्लेन पर चला जाता है लेकिन लिटल गर्ल उन सारे स्टार्स को अजाद करवा देती हैं इसके बाद वो अपने स्टार पर पहुंचते हैं जहां पर बूरे ट्रीज आ गए थे और प्रिंस की रोज की डेथ हो गई थी क्योंक इसके बाद हमें लिटल गर्ल की मदर दिखाए जाती हैं जो सुबह उठती है तो लिटल गर्ल उनके पास आकर उनसे कहती है कि मामा जल्दे किजिए क्योंकि वर्थ अकैडमी में जाने से पहले हमने होस्पिटल जाना है फिर वो होस्पिटल जाती है और ओल्ड मैन को एक थेंक यू फोर वाचिंग।